दोस्तों, जब परीक्षाएँ नज़दीक होती हैं तो ऐसे में आपको ज़रूरत होती है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, और हमने इसी के लिए अपना नया चैनल स्टार्ट किया है Exam Watch नाम से, जिसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में पिन करके दिया गया है। वहाँ विजिट करें और वो आपके लिए बहुत उपयोगी होगा। GS Online के इस प्लेटफॉर्म पर हम लोग भारत एवं विश्व का भूगोल की बुक को समराइज़ कर रहे थे दृष्टि quick book में। तो इसमें विश्व का भूगोल का जो चैप्टर चल रहा था ब्रह्मांड एवं सौरमंडल, उसका एक पार्ट अपलोड हो गया है और उसको आपने देखा भी। उसका जो अगला पार्ट है वो सौरमंडल से संबंधित है, ग्रहों से संबंधित है। <clears throat> तो इसको हम लोग यहाँ पर डिटेल में पढ़ेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इसमें। इसमें हम लोग एक एक ग्रह को देखेंगे और उनका जो वर्गीकरण है आंतरिक यानी कि पार्थिव ग्रह और जोवियन ग्रह में वो भी देखेंगे। और हर ग्रह की क्या प्रमुख महत्वपूर्ण बातें हैं सौरमंडल में, जो धूमकेतु हैं या क्षुद्र ग्रह हैं या उल्का उल्का पिंड हैं, उनके बारे में भी देखेंगे। तो बहुत अच्छे से इनको डिस्कस किया गया है। आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक ग्रह। पहले जान लेना ये आवश्यक होगा कि ग्रह किसे कहते हैं। दरअसल ग्रह जो है नए नए खोजे जा रहे थे और कई भगो जो भौगोलिक पिंड हैं उनको ग्रह की परिभाषा में लाया जा रहा था। तो इसीलिए प्राग में 2006 में एक सम्मेलन हुआ जिसमें अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संघ ने उन्हीं को आकाश उन्हीं आकाशीय पिंडों को ग्रह माना जो इस परिभाषा पर खरे उतरते हैं। तो आपसे आयोग इसी पर एक क्वेश्चन पूछता है कि ग्रह की श्रेणी में कौन होगा और कौन नहीं होगा, उसके लिए क्या शर्तें हैं। तो तीन प्रमुख शर्तें हैं, ये ध्यान रखेंगे। पहली ये है कि ग्रह उन्हीं आकाशीय पिंडों को माना जाएगा जो अपनी निश्चित कक्षा में सूर्य की परिक्रमा करते हों। इसी के आधार पर जो आपका प्लूटो है ना, वो ग्रह की श्रेणी से बाहर हो गया था, क्योंकि जो अंतिम आपका नेपच्यून ग्रह है वरुण, उसकी सीमा रेखा, उसका जो कक्ष है उसको वो बीच में बाधित करता था, यानी कि उसके कक्ष से होकर के गुजरता था। तो इसीलिए इसमें पहली शर्त ये रखी गई कि हर ग्रह की अपनी निश्चित कक्षा में सूर्य की परिक्रमा वो करते हों। <clears throat> दूसरी शर्त यह है कि ऐसे खगोलीय पिंड जो अपनी गुरुत्वाकर्षण शक्ति से अपनी कक्षा के आसपास स्थित अन्य पिंड जो हैं, उल्का पिंड, क्षुद्र ग्रह, धूमकेतु को खुद में या तो समाहित कर लें या कक्षा से पूर्णतः बाहर कर दें, या फिर कुछ उसमें से चंद्रमा बन जाए। तो मतलब समझने का क्या है कि इतनी उसमें गुरुत्वाकर्षण शक्ति हो कि या तो वो जो आसपास पिंड हैं उनको खुद में समाहित कर लें या फिर उनको पूर्णतया बाहर कर दें। तीसरी शर्त क्या है कि उसमें इतना द्रव्यमान हो कि वह अपनी गुरुत्वाकर्षण शक्ति के माध्यम से अपना गोलाकार स्वरूप को संतुलित रख सके। तो तीन शर्तों के आधार पर जो आकाशीय पिंड खरे उतरेंगे उन्हीं को माना जाएगा ग्रह। तो इस प्रकार ग्रह कुल जो ग्रह आए वो कितने निकले? कुल ग्रह हैं, उनकी संख्या है आठ। तो सौरमंडल में कुल ग्रह कितने हैं? आठ। ग्रहों की खास बात यह है कि इनका कोई अपना प्रकाश या ऊष्मा नहीं होती है, ये सूर्य से ही ऊष्मा और प्रकाश प्राप्त करते हैं।
एक आता है रोटेशन और एक होता है रिवोल्यूशन। ये दो शब्द पे कंफ्यूजन थोड़ा आपको होता है, लेकिन समझिए कि अगर अपने ही अक्ष पर कोई चीज़ घूम रहा हो, जैसे आप अपनी जगह खड़े खड़े चारों तरफ का चक्कर यानी कि घूम लें अपनी जगह ही अपने पैरों पर, तो क्या कहलाएगा? घूर्णन, परिभ्रमण। इसके लिए शब्द प्रयोग होंगे घूर्णन या परिभ्रमण। अब यदि किसी चीज़ का चक्कर लगाएं, जैसे यहाँ पर सूर्य है, अब सूर्य का अगर चक्कर आप लगाएंगे तो क्या होगा? ये हो गया उसकी परिक्रमा। तो परिक्रमा से बना परिक्रमण, जिसको कहते हैं रिवोल्यूशन, है ना। तो इस तरीके से ध्यान रखने वाली बात यह है कि कौन कैसे घूम रहा है। तो यहाँ आपको घूर्णन कैसा है? घूर्णन पर्टिकुलर अपनी ही जगह पे वो घूम रहा है, ठीक है, और ये अपने अक्ष पर, और जब परिक्रमा कर रहा हो तो परिक्रमण यानी कि रिवोल्यूशन। तो इन दोनों शब्दों में कंफ्यूज नहीं होना है। तो कुल मैंने बताया कि सौरमंडल में कुल कितने ग्रह हैं, तो पृथ्वी सहित आठ ग्रह हैं। अब थोड़ा सा यहाँ ध्यान देने वाली बात क्या है कि जो आठ ग्रह हैं इनको डिवाइड किया गया है आंतरिक और बाह्य ग्रह में। आंतरिक ग्रहों को कहते हैं पार्थिव ग्रह, तो पहला तो क्वेश्चन आपको यही क्लियर हो जाता है। बाह्य ग्रहों को कहते हैं जोवियन ग्रह। ये आंतरिक बाह्य हैं क्या? दरअसल इसको अगर मैं ऐसे लाइन खींच दूं और यहाँ बना दूं सन, ये वाला हिस्सा, अगर ये आपका सन हो गया तो सन के सबसे पास में कौन सा होगा? बुध। बुध के बाद कौन सा होगा? शुक्र। शुक्र के बाद पृथ्वी, पृथ्वी के बाद मंगल, मंगल के बाद बृहस्पति, फिर शनि, फिर अरुण, फिर वरुण। कंफ्यूजन अगर हो तो देखिए सूर्य से दूरी के अनुसार यहाँ पर क्रम लिखा हुआ है। पहले आएगा बुध सबसे नज़दीक सूर्य के, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, फिर बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। तो क्रम तो आपको याद रहेगा। अब इसमें जो ये मंगल वाला हिस्सा है ना, ये मंगल बृहस्पति, मंगल और बृहस्पति के बीच में एक बेल्ट पाई जाती है, क्षुद्र ग्रहों की बेल्ट, क्षुद्र ग्रह जिसमें एस्टेरॉइड्स बोलते हैं उनको। तो किसके किसके बीच पाए जाते हैं? मंगल और बृहस्पति के बीच में, इस वाले बेल्ट में। तो इसके जो ये वाला हिस्सा है इसको कहते हैं आंतरिक ग्रह, और जो इस बेल्ट के बाहर का हिस्सा है बृहस्पति से लेके शनि, अरुण, वरुण, ये वाला हिस्सा इसको कहते हैं बाह्य ग्रह। ठीक है, तो अब आपको कंफ्यूजन नहीं होगा कि आंतरिक या पार्थिव ग्रह किसे कहते हैं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, और बाह्य या जोवियन ग्रह किसको कहते हैं, तो बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। याद रहेगा, चार चार करके डिवाइड कर लेंगे तो आपको बिल्कुल भी नहीं भूलेगा। ये पूछे जा सकते हैं आपके कि कौन सा इसमें पार्थिव ग्रह है, कौन सा इसमें जोवियन ग्रह है, कंफ्यूज नहीं होंगे। इसके बाद अगर इनका आकार के अनुसार देखा जाए तो सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? बुध, उससे बड़ा मंगल, फिर शुक्र, उसके बाद पृथ्वी। तो आकार के अनुसार पृथ्वी कौन सा हुआ? चौथा। ठीक है, और अगर सूर्य से दूरी के अनुसार देखा जाए तो कौन सा हुआ? तो सूर्य से दूरी के अनुसार तीसरे स्थान पर हुआ।
ठीक है, याद रहेगा। तो आकार के अनुसार बढ़ता क्रम, बुध, फिर मंगल, फिर शुक्र, उसके बाद पृथ्वी, तब वरुण, फिर अरुण, शनि, बृहस्पति। सबसे बड़ा कौन सा हुआ? बृहस्पति हुआ। तो आपसे क्रम ऐसे पूछा जा सकता है। अब थोड़ा सा जो ये पार्थिव ग्रह और जोवियन ग्रह बताए गए हैं आपको, इनमें क्या विशेष अंतर है, वर्गीकरण क्यों हुआ है, क्या अंतर है, थोड़ा इसको समझते हैं। तो पहला तो एक अंतर हमने देख लिया कि सूर्य के नज़दीक है इनका निर्माण, तो ये सूर्य के पास है। ठीक है, अब क्या और भी कोई अंतर है, तो थोड़ा इसको यहाँ पर समझते हैं जो यहाँ डिस्कस किया गया है। जो पार्थिव ग्रह हैं ये सूर्य के नज़दीक हैं, जोवियन ग्रह जो हैं वो सूर्य से अधिक दूरी पर हैं, तो बिल्कुल सही बात है। और चूँकि पास में है तो उनका टेम्परेचर ज़्यादा होगा, दूर होंगे तो इनका टेम्परेचर कम होगा, तो ऐसे भी आप समझ सकते हैं इनके टेम्परेचर को भी लेकर के। और क्या अंतर है इनमें, देखिए जो सौर वायु है चूँकि सूर्य के पास होगी तो अधिक शक्तिशाली होगी, और दूरी वाले जो हैं जोवियन ग्रह तो वहाँ सौर वायु शक्ति जो है कम प्रभावशाली होगी। अब जो पार्थिव ग्रह हैं उनका आकार छोटा है और जो जोवियन ग्रह है वो बड़े आकार के हैं। आप किसी को भी ले लें, बृहस्पति को ले लें, देखिए बड़ा आकार है, शनि को ले लें उसका भी बड़ा आकार है, अरुण वरुण को भी देख लें तो कंपेरेटिवली बड़े हैं, है ना। तो आकार के अनुसार आपने इसमें देखा भी है कि जो अंतिम जो चार हैं वरुण, अरुण, शनि, बृहस्पति, ये बड़े ग्रह हैं, बड़े आकार के हैं। तो चूँकि जो पार्थिव ग्रह हैं वो छोटे हैं इसलिए उनकी गुरुत्वाकर्षण शक्ति थोड़ी कम है, और जो बड़े हैं उनकी गुरुत्वाकर्षण शक्ति अधिक है। तो ये वाला पार्थिव है, ये वाला जोवियन है। इनके उदाहरण तो वही मैंने आपको बताया ही है, वही उदाहरण है कि पार्थिव ग्रह के उदाहरण कौन से हो गए, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, और जोवियन ग्रह जो है बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। अरुण वरुण का नाम याद रखेंगे, अरुण का नाम है यूरेनस और वरुण का नाम है नेपच्यून, क्योंकि अक्सर कर यूरेनस और नेपच्यून ही बोल दिया जाता है तो आपको कंफ्यूजन होता है। ठीक, एक सबसे बड़ा क्या अंतर है जो पूछा जाता है, जो पार्थिव ग्रह हैं वो जो हैं ठोस ग्रह हैं, और जो जोवियन ग्रह हैं वो गैसीय ग्रह हैं। ठीक, तो ये रहा आपका प्रमुख अंतर। अगर इनको लेकर भी आपसे क्वेश्चन बनाए जाए तो आप इसको गलत नहीं करेंगे। अब आइए देखते हैं ग्रहों से संबंधित छोटे-छोटे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आपको छोटे-छोटे देखने को मिल जाते हैं और कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। तो बुध यानी कि मरकरी सूर्य के सबसे निकट का ग्रह है और सौरमंडल का सबसे छोटा भी है। तो इंपॉर्टेंट बात क्या याद रखेंगे, सबसे पास का है ये तो याद रहेगा, सबसे छोटा है ये भी आपको याद रखना पड़ेगा। और इससे बड़ी बात यह है कि इसकी जो कक्षीय गति है ना इतनी तेज है, 48 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से सूर्य की परिक्रमा करता है। तो जिसकी गति अधिक होगी वो सूर्य की परिक्रमा भी सबसे कम समय में यानी कि कम दिनों में कर लेगा। तो अगर पृथ्वी के दिवस की बात करें तो 88 पृथ्वी दिवस के 88 दिनों में ही वो सूर्य की परिक्रमा कर लेता है। इसका मतलब हुआ कि उसका एक साल कितने दिन में बीत जाता है, 88 दिनों में।
तो बहुत जल्दी इसकी गति भी कितनी है, एक सेकंड में ये 48 किलोमीटर पहुँच जाता है, ठीक है। तो कहीं कहीं पर ये 50 के आसपास मिलता है, लेकिन फिर भी आपको ये पता होना चाहिए कि इसकी परिक्रमा सबसे कम समय में होती है, सूर्य की परिक्रमा करता है, और ये सौरमंडल का में इसकी गति जो है, कक्षीय गति, वो सभी अन्य ग्रहों की अपेक्षा सर्वाधिक है। अब इसकी खास बात क्या है, क्योंकि इस बुध ग्रह पे ना वायुमंडल नहीं है। वायुमंडल ना होने की वजह से क्या होता है, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्रिएट नहीं होता है। ग्रीन हाउस इफेक्ट अगर आपको नहीं पता है तो मेरा आप क्लासरूम लेक्चर देखें, ठीक है। फिर भी नहीं आता तो कमेंट में लिखें, बताऊंगा आपको। तो इसमें क्या है कि चूँकि इनका वायुमंडल नहीं है तो होता क्या है कि जब वायुमंडल नहीं होगा किसी ग्रह के ऊपर तो जो हवा है वो गर्मी को यहाँ पर बनाए नहीं रख पाएगी, जल्दी से गर्म होगा और जल्दी से इसका विकिरण भी हो जाएगा, यानी कि हीट ऑफ ट्रांसफ़र बड़ी तेज़ी से आएगा जाएगा, तो जो तापांतर है वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो होगा क्या कि जो इसके दिन होते हैं वो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं, क्योंकि रोकने के लिए कोई वायुमंडल होता नहीं, और जो रातें होती हैं वो बहुत ज़्यादा ठंडी हो जाती हैं, क्योंकि जब वापस विकिरण जा रहा होता है तो भी कोई रोकने वाला वायुमंडल नहीं होता, तो रातें बर्फीली होती हैं। तो मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर का जो डिफरेंस है वही कहलाता है तापांतर। तो ये अन्य ग्रहों की अपेक्षा सर्वाधिक है। तो ये रहा आपका बुध का, और इसका कोई अपना उपग्रह नहीं है। इसके साथ साथ जो शुक्र है उसका भी अपना कोई उपग्रह नहीं है। तो मुझे लगता है कि आपको बुध के बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट समझ में आ गए होंगे। आइए देखते हैं शुक्र ग्रह। शुक्र ग्रह जो है इसको हम अपनी आंखों से देखते भी हैं अक्सर कर। अगर आपको देखना है तो शाम को आप देखिए पश्चिम में, और सुबह को देखना है तो पूरब में देखिए। शुक्र को सुकुआ भी बोलते हैं, सुकुआ अस्त, सुकुआ उदय, शुक्रोदय, इस तरीके से भी बोलते हैं, जो आप आम जनमानस की भाषा में सुन सकते हैं। तो जब शाम को दिखाई दे इसको कहा जाएगा इवनिंग स्टार, जब सुबह दिखाई देता है तो इसको कहा जाता है मॉर्निंग स्टार। तो सांझ का तारा, भोर का तारा किसे कहा जाता है? शुक्र ग्रह को कहा जाता है। अब पृथ्वी की बहन की संज्ञा किसको दी जाती है? वो भी शुक्र को ही दी जाती है। बहन का नाम क्यों दे दिया गया? क्यों? क्योंकि यह पृथ्वी से आकार, घनत्व और व्यास, आकार, घनत्व और व्यास में पृथ्वी के लगभग बराबर है। इनको याद रखेंगे, आकार, घनत्व और व्यास में पृथ्वी के लगभग बराबर है, इसीलिए इसको पृथ्वी की बहन की संज्ञा दी जाती है। अब एक बात और ख़ास है कि पृथ्वी के सबसे नज़दीक है, तो ऐसा पूछा जाता है कि सभी ग्रहों में पृथ्वी के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, तो शुक्र है। और इसकी एक सबसे बड़ी खास बात क्या है, तो ये ग्रह, इनके पास अपना प्रकाश नहीं होता, लेकिन यदि सूर्य और चंद्रमा, अगर खगोलीय पिंडों की बात करें तो सूर्य और चंद्रमा के बाद अगर कोई सबसे चमकीला खगोलीय पिंड है तो वो शुक्र ग्रह है और जो आपको तारे के रूप में दिखाई देता है, तो इसको भी आप आसानी से देख पाते हैं। शुक्र ग्रह की खास बात क्या है जो इसको बहुत विशेष बनाती है, इसके वायुमंडल में अधिकतम कार्बन डाइऑक्साइड होती है, 90 टू 95 परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ पर है। और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ग्रीन हाउस इफेक्ट क्रिएट करती है, गर्म रखती है, टेम्परेचर को बैरियर का काम करती है, उसको जब आ जाता है टेम्परेचर तो वापस जब हीट जाने लगता है तो उसको रोके रखती है, तो इसको प्रेशर कुकर जैसी स्थिति उत्पन्न कर देती है। तो ये कहा जाता है कि इसके कारण ही प्रेशर कुकर जैसी स्थिति वाला ग्रह कौन सा है, तो शुक्र है। और चूँकि वायुमंडल है, कार्बन डाइऑक्साइड सबसे ज़्यादा है, तो क्या होगा, ये सबसे गर्म ग्रह होगा। एक चीज़ आपके दिमाग में आना चाहिए कि अगर सन है तो सन के पास बुध था, बुध सबसे ज़्यादा गर्म होना चाहिए था, उसके बाद शुक्र है, तो वीनस क्यों सबसे ज़्यादा गर्म है, बुध क्यों नहीं? क्योंकि इसके पास अपना वायुमंडल नहीं है। और वीनस के पास आप देख रहे हैं कि वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा 90 टू 95 परसेंट है, तो ये इसका टेम्परेचर क्या होता है, अवशोषित कर लेता है और उसको जाने नहीं देता है बाहर, ग्रीन हाउस इफेक्ट क्रिएट करता है। तो होता क्या है कि यहाँ पर सर्वाधिक गर्म ग्रह ये होता है। तो इसका सतह का तापमान देखिए कितना है, चार सौ पैंसठ डिग्री सेल्सियस है। और इसकी खास बात यह भी है कि इसके चारों तरफ सल्फर डाइऑक्साइड के घने बादल हैं, तो सी ओ टू, एस ओ टू दोनों इसमें पाया जाता है। ठीक है, तो ये हो गया आपका सल्फर डाइऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों आपको याद रखने हैं। एक सबसे इंपॉर्टेंट बात शुक्र की और क्या है, देखिए जो ग्रहों का परिक्रमण है वो ज़्यादातर पश्चिम से पूर्व है, वामावर्त है। ये कैसा है, दक्षिणावर्त है। दक्षिणावर्त कैसे होता है, यानी कि ये पूरब से पश्चिम चलेगा, पूरब से पश्चिम ऐसे घूमता है ये। और बाकी ग्रह कैसे घूमते हैं, बाकी ग्रह ऐसे घूमते हैं। आपकी पृथ्वी भी कैसे घूमती है, तो वो भी पश्चिम से पूरब घूमती है। तो ये सभी हैं और ये वीनस है। ठीक है, तो ये ध्यान रखेंगे कि जो शुक्र ग्रह है ये बाकी ग्रहों की दिशा में, इसका एक साथी और भी है, अभी आपको आगे मिलेगा कि जो दो ऐसे ग्रह हैं जो विपरीत दिशा में दक्षिणावर्त घूमते हैं। ठीक है, तो यहाँ ध्यान रखने वाली बात है कि शुक्र और अरुण जो हैं इनकी परिक्रमण दिशा कैसी है, विपरीत है, पूरब से पश्चिम है, जबकि अन्य सभी ग्रहों की वामावर्त है। तो कई खास बातें हमें यहाँ देखने को मिली, कई उपनाम मिले शुक्र के, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको बार-बार आपको देखना पड़ेगा तभी आपको ये याद रहेगा। और इसका भी कोई उपग्रह नहीं है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि कौन से ऐसे दो ग्रह हैं जिनके उपग्रह नहीं हैं, तो पहले दोनों सूर्य के पास वाले बुध और शुक्र। इसका अब वर्ष कितने दिनों का होता है, तो 225 दिनों का, यानी कि इसका सूर्य की परिक्रमा 225 दिनों में करता है। और इसकी सबसे बड़ी खास बात क्या है, देखिए कितने सारे इसकी विशेषताएं हैं। इसका जो घूर्णन काल है, अपनी जगह पे जो घूमता है ये, तो अपनी जगह पे जो उसका घूर्णन है, वो घूर्णन जो है वो उसकी बात करें तो दो दिन का है। इसका मतलब आपका एक दिन कितनी देर का होता है? 24 घंटे में। 24 घंटे में एक चक्कर पृथ्वी घूम जाती है अपनी जगह पे। और ये एक चक्कर कितने दिन में घूमेगा? आपके दो दिन के बराबर। तो आप समझ सकते हैं कि इसका घूर्णन काल कितना धीमे है। तो अन्य ग्रहों की अपेक्षा सबसे लंबे दिन रात यहाँ पर होंगे, क्योंकि आप देखते हैं चौबीस घंटे में बारह घंटे दिन बारह घंटे रात होते हैं, क्योंकि सूर्य के सामने जो हिस्सा पड़ेगा। और यहाँ क्या होगा, अभी दो दिन का यही है तो इसके आधे दिन होंगे, आधा रात होगा, तो सबसे लंबे दिन रात कहाँ पे होंगे? शुक्र पर होंगे। तो कितनी चीज़ें मिली यहाँ पर, इनको रिवाइज़ करना भी बहुत ज़रूरी है। क्या क्या चीज़ें हैं? पृथ्वी के सर्वाधिक नज़दीक है शुक्र, सूर्य चंद्रमा के बाद सबसे चमकीला खगोलीय पिंड है शुक्र, सांझ का तारा भोर का तारा पृथ्वी की बहन कहलाती है शुक्र, क्योंकि यह पृथ्वी के आकार घनत्व और व्यास में बराबर है। इस पर कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के घने बादल हैं। इसकी परिक्रमण दिशा विपरीत है अन्य ग्रहों की, यानी कि दक्षिणावर्त है, यानी कि पूरब से पश्चिम है। इसका कोई उपग्रह नहीं है और सबसे लंबे दिन रात भी यहीं पर होते हैं। तो ये रहा हमारा, किसकी बात करी हमने? शुक्र की। आइए देखते हैं पृथ्वी, जो कि हमारा अपना ग्रह है। तो आप जानते हैं कि केवल यही ग्रह है जिस पर जीवन है। आकार की दृष्टि से यह पांचवा बड़ा ग्रह है और पार्थिव ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह ये है। अब आपके दिमाग में एक बात आनी चाहिए कि अभी हमने जब आपको पढ़ाया था तो एक दो तीन चौथे नंबर पे हमने आपको पृथ्वी बताया था जब आकार की बात आई थी। आपको ध्यान रहे कि वो हमने छोटे से बड़ा बताया था और मैं यहाँ कह रहा पांचवा बड़ा ग्रह, यानी कि जब आप उसको उल्टा पढ़ेंगे तब आपको पता चलेगा कि सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है। तो सबसे बड़ा आपका है बृहस्पति। बृहस्पति के बाद कौन सा आएगा? दूसरे नंबर पर बड़ा शनि। तीसरे नंबर पर कौन सा होगा? अरुण यानी कि यूरेनस। और चौथे नंबर पर होगा वरुण यानी कि नेपच्यून। और पांचवें नंबर पे होगा आपका पृथ्वी। तो ऐसे भी आप इसको याद रख पाएंगे। तो सीधा उल्टा थोड़ा कंफ्यूजन ना हो, ये आपको याद रखना है। पृथ्वी का तो खास तौर से याद रखना है कि पांचवा बड़ा ग्रह है। इससे छोटे कौन से होंगे? तो उसी क्रम में और नीचे चले आइए, शुक्र, फिर मंगल, फिर उसके बाद बुध, तब आपका गलत नहीं होगा। ठीक है। और अगर सूर्य से दूरी के क्रम में देखा जाए तो ये मैंने आपको बताया था कि बुध शुक्र के बाद कौन आएगा? पृथ्वी आएगा, तो तीसरे स्थान पर है। ठीक। इसका झुकाव कितना है? तो साढ़े तेईस डिग्री है, ये आप देख ही चुके हैं। और इसका जो आकार कैसा है? तो इसका आकार है भूआभ। भूआभ आकार क्या होता है कि ध्रुवों पर थोड़ा चपटा है, तो इसीलिए इसका नाम है भूआभ आकृति। मतलब पृथ्वी के आकार को एक नया आकार ही नाम दिया गया है, जियोइड या भूआभ आकार। और चूँकि यहाँ पानी की मात्रा अधिक है, समुद्र दिखाई देता है ऊपर से ही, तो इसलिए इसको नीला ग्रह कहते हैं। इसका घूर्णन काल कितना है, यानी कि दिन कितनी देर का होता है, तो तेईस घंटा छप्पन मिनट चार सेकंड का एक दिन होता है। इसका एक वर्ष यानी कि सूर्य की परिक्रमा कितने दिन में करता है, तो सौर वर्ष होता है इसका तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट छियालीस सेकंड।
तो यही टाइम बढ़ करके आगे चल के लीप ईयर में कन्वर्ट हो जाता है चौथे साल। हम लोग इसे तीन सौ पैंसठ दिन का साल मनाते हैं और यही बाद में बढ़ते बढ़ते लगभग ये छः घंटे है ये, तो छः चौक चौबीस, चौबीस घंटा का मतलब होगा एक दिन। तो वही जब तीन सौ छाछठ दिन का कर दिया जाता है लीप ईयर, तो वही आपका आ जाता है आगे लीप ईयर बन जाता है। और जब उसमें भी थोड़ा जो घंटे हैं वो डिफरेंस क्रिएट होता है तो आगे जब शताब्दी में जाता है तो उसको वहाँ पर मैनेज किया जाता है। तो ये हम लोग कैलेंडर में पढ़ते हैं उसको। सौरमंडल में सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाने वाले पाँच ग्रहों में से यह भी एक है। तो अब आपको यहाँ बात पता चली कि कुल सौरमंडल में जो सक्रिय ज्वालामुखी पाए जाने वाले ग्रह हैं वो पाँच ग्रह हैं। कौन कौन से हैं? एक तो आपने पृथ्वी देख लिया कि यहाँ पर पाए जाते हैं सक्रिय जो एक्टिव वोल्केनो, और बृहस्पति पे पाए जाते हैं, शनि पर, शुक्र पर और वरुण पर। ठीक है, वरुण यानी कि नेपच्यून पर। तो इन पर पाए जाते हैं। और एक पृथ्वी आपका हो ही गया जो हमने यहाँ पर दिया नहीं, पृथ्वी एक अंडरलाइन कर देते हैं। तो पाँच ग्रह ऐसे हैं जहाँ पर एक्टिव वोल्केनो पाए जाते हैं और इसका एकमात्र उपग्रह कौन सा है? तो वो है चंद्रमा। एक टर्म दिया है गोल्डीलॉक्स जोन। ये क्या है? इसको यूपीएससी ने पूछा था। तो गोल्डीलॉक्स जोन को होता है निवास योग्य क्षेत्र या जीवन क्षेत्र। तो पृथ्वी सदिश कहा जाता है। तो किसी तारे से उस दूरी वाले क्षेत्र को गोल्डीलॉक्स जोन कहा जाता है जहाँ पर किसी ग्रह की सतह पर तरल जल काफ़ी मात्रा में मौजूद हो सकता है। तो यह निवास योग्य क्षेत्र अंतरिक्ष में किन्हीं दो क्षेत्रों का प्रतिच्छेदन बिंदु क्षेत्र होता है जिन्हें जीवन हेतु सहायक होना चाहिए। तो गोल्डीलॉक्स जोन को लेकर अगर आपसे कभी क्वेश्चन पूछा जाए तो आप यहाँ से इसको बता सकते हैं। अगला ग्रह देखते हैं मंगल। तो मंगल जो है आकार के दृष्टि से सातवां बड़ा है, क्योंकि अगर छोटे से क्रम में देखें तो बुध के बाद कौन सा आएगा? मंगल आएगा। तो कुल आठ ही है तो सातवां बड़ा हुआ। सूर्य से दूरी के क्रम में कौन सा होगा? तो आप जानते हैं कि बुध, शुक्र, पृथ्वी के बाद कौन सा आएगा? मंगल आएगा। तो थोड़ा उस क्रम को अपने इमेज को अपने माइंड में बैठा लीजिए तो ये वाली लाइन आपको बार बार याद नहीं करनी पड़ेगी। ठीक, सूर्य की परिक्रमा करने में इसको छः सौ सत्तासी दिन लगते हैं। आंतरिक ग्रहों में सबसे बाहरी ग्रह है। तो आंतरिक ग्रह मैंने कौन कौन से बताए थे? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। तो उसका आंतरिक ग्रह में बाहरी हिस्सा देखें तो मंगल आएगा, उसके बाद क्षुद्र ग्रह आएंगे, तब फिर बृहस्पति आएगा, बृहस्पति के बाद शनि, अरुण, वरुण आते हैं। ठीक, अब यहाँ ये लाल रंग का दिखाई देता है, कारण क्या है कि मंगल ग्रह की मिट्टी में पाया जाता है आयरन ऑक्साइड, तो इसीलिए इसको लाल रंग का दिखाई देता है और लाल ग्रह भी कहते हैं। अब यहाँ जो मंगल का वायुमंडल है, यहाँ पर भी लगभग पंचानवे परसेंट कार्बन डाइऑक्साइड और अन्य गैसें भी पाई जाती हैं, नाइट्रोजन, आर्गन, कार्बन मोनोऑक्साइड, ये गैसें यहाँ पर पाई जाती हैं, इनकी विद्यमानता मंगल ग्रह पर पाई जाती है। इसके बाद और इससे इम्पॉर्टेंट जो देखें तो इसका जो अक्षीय झुकाव है वो पृथ्वी के लगभग बराबर है। पृथ्वी का कितना है? Twenty three and half degree झुकी हुई है पृथ्वी, और जो मंगल का झुकाव है वो है ट्वेंटी फाइव डिग्री, तो लगभग लगभग बराबर हुआ ना। ये मार्स का है और ये अर्थ का है, तो दोनों का जो आपका झुकाव है, कितनी पृथ्वी झुकी हुई है, यहाँ उसकी बात हो रही है। तो 25 अंश झुके होने के कारण मंगल पर पृथ्वी के समान ही लगभग समान अवधि के दिन रात होते हैं।
इसके दो उपग्रह हैं, फोबोस और डीमोस। जो डीमोस है वो सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। इसके साथ ही साथ मंगल ग्रह पर सबसे बड़ा ज्वालामुखी पूरे सौरमंडल का पाया जाता है, ओलंपस मोन्स। और मंगल ग्रह पर ही पूरे सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत पाया जाता है, जिसका नाम है निक्स ओलंपिया। ये आपके माउंट एवरेस्ट से तीन गुना ऊंचा है, तो बहुत ऊंचा हुआ। अब बृहस्पति की बात करते हैं। बृहस्पति क्या है? बृहस्पति है, इसका एक नाम ही दिया जाता है मास्टर ऑफ गॉड्स। क्यों? आकार बड़ा है ना इसका, तो सौरमंडल का सबसे बड़ा और सबसे भारी ग्रह है। इसका क्रम क्या होगा? तो क्रम कैसे याद करेंगे? आकार से क्रम याद करेंगे और सूर्य से दूरी से भी याद रखेंगे। तो सूर्य से दूरी के क्रम पे देखें तो आंतरिक ग्रह निकाल दीजिए, बाह्य जोवियन ग्रह का पहला हुआ बृहस्पति, यानी कि पांचवें स्थान पर हुआ सूर्य से दूरी, ठीक है। और आकार में तो आपको पता ही चल गया कि सबसे बड़ा है, तो इसमें आपको दोनों का क्रम पता चल गया। अब यह परिक्रमा कितने समय में पूरी करता है? तो लगभग बारह साल में। इसका एक दिन कितने का होता है? देखिए एक दिन ये बहुत इसका छोटा होता है, लगभग नौ घंटे छप्पन मिनट में एक चक्का लगाता है। इसका सबसे छोटा दिन होता है इसका, इसकी जो अपना अपने स्थल अपने कक्ष में अक्ष पर जो भ्रमण करता है, घूर्णन। यह दूसरा सर्वाधिक उपग्रहों वाला ग्रह है। एक समय था जब माना जाता था कि सर्वाधिक उपग्रह बृहस्पति के ही हैं, लेकिन जब बाद में खोजी हुई तो पता चला कि शनि के सर्वाधिक हैं और इसके दूसरे सबसे ज़्यादा, इसके लगभग उन्यासी उपग्रह हैं जो ज़्यादातर छोटे आकार के हैं। इन्हीं में एक नाम है गैनीमीड। तो जो गैनीमीड है वो सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। अभी आपने देखा था डिमोस जो मंगल का है वो सबसे छोटा उपग्रह है और इसका जो गैनीमीड है सौरमंडल का सबसे बड़ा उपग्रह है। तो खुद भी ये सौरमंडल का सबसे बड़ा ग्रह है और इसका उपग्रह भी सबसे बड़ा है। एक है लो आयु। लो आयो हमारे सौरमंडल में सर्वाधिक सक्रिय ज्वालामुखी वाला पिंड है। इसके बाद बृहस्पति ग्रह की खोज किसने की थी? तो गैलीलियो ने की थी। एक बात इसको बहुत खास बनाती है कि इसकी जो एस्केप वेलोसिटी है, पलायन वेग, वो बहुत ज़्यादा है, लगभग 59.6, 59.6 किलोमीटर पर सेकेंड। यानी कि यदि इस रफ्तार से यहाँ कोई सामान फेंका जाए ऊपर की तरफ तो वह बृहस्पति की कक्षा में नहीं आएगा, बाहर चला जाएगा, अन्यथा चलाएगा वापस। तो अब बताइए पृथ्वी का कितना है? तो 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड है। तो ये देखिए 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड है पृथ्वी का पलायन वेग, तो यही काफ़ी ज़्यादा होता है। और इसका कितना ज़्यादा है? तो सौरमंडल में सर्वाधिक जो पलायन वेग है वो किसका है? बृहस्पति का है। यानी कि यहाँ से कोई सामान बाहर नहीं निकल सकता, कोई पिंड। इसके बड़े आकार के कारण इसको तारा सदृश ग्रह भी कहा जाता है। इसका उपमा दी जाती है इसको मास्टर ऑफ गॉड्स।
और इसमें तारा और ग्रह दोनों के गुण हैं, क्योंकि इसके पास स्वयं की अपनी रेडियो ऊर्जा है और इसके वायुमंडल में हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन, अमोनिया गैसें पाई जाती हैं और इसको जो है लघु सौर तंत्र, स्मॉल solar system भी कहा जाता है बृहस्पति को। तो इसके अध्ययन के लिए नासा ने जूनो नामक अंतरिक्ष यान भेजा था, जो ये 2016 में बृहस्पति पर पहुंचा था। अगला ग्रह देखते हैं शनि। तो शनि क्या है? शनि आकार में कौन सा ग्रह होगा बताइए? तो शनि आपका आकार में देखा जाए तो सबसे बड़ा बृहस्पति हुआ, बृहस्पति के बाद होगा शनि। शनि से छोटा कौन सा होगा? अरुण। उससे छोटा वरुण। अगर वही आप लगभग जो बाह्य जोवियन ग्रह थे उनको अगर आप पलट दें, उसमें जोवियन ग्रह में क्या था? बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, उसको यहाँ पे पलट के रख दें तो आपको आकार जो है वो मिल जाएगा जोवियन ग्रह का। ठीक है, अगर जोवियन ग्रह को हम सीरीज पलट दें तो आपको पता चल जाएगा कि बड़ा ग्रह कौन सा है, बृहस्पति, उसके बाद शनि, फिर अरुण, फिर वरुण है, तो आपको याद हो जाएगा। फिर सूर्य से दूरी के क्रम में तो अरुण वरुण जो है लास्ट में है, है ना? तो दूरी के क्रम में अरुण वरुण को निकाल दीजिए, बचता कौन सा है? शनि छठवें स्थान पर हुआ ये। अब इसके जो फेमस क्यों है, इसके चारों ओर पाया जाता है वलय। इसकी खासियत क्या है? इसका घनत्व जो है सभी ग्रहों से कम है, है तो दूसरा सबसे बड़ा, लेकिन इसकी डेंसिटी जो है वो बहुत कम है, 0.7 ग्राम प्रति घन सेंटीमीटर। तो इस पर पीली अमोनिया के कण की परत से घिरा हुआ है, इसलिए जो है ये पीले रंग का दिखाई देता है। यहाँ के वायुमंडल में पीली अमोनिया भरी हुई है। इसमें एक होती है रिंग क्रॉसिंग की घटना। तो होता क्या है, लगभग साढ़े चौदह साल में एक खगोलीय घटना होती है कि उसमें शनि ग्रह के छल्ले कुछ समय के लिए गायब प्रतीत होते हैं, इसी को कहते हैं रिंग क्रॉसिंग घटना। तो पूछा जा सकता है कि रिंग क्रॉसिंग घटना कहाँ पर देखने को मिलती है, तो शनि ग्रह पर। बृहस्पति के समान हाइड्रोजन, हीलियम, मीथेन, अमोनिया गैसें पाई जाती हैं और इसको कहते हैं गैसों का गोला। इसका घनत्व भी कम है इसीलिए। शनि का जो घूर्णन काल है वो 10 घंटा 40 मिनट का है और जो पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करता है लगभग 29 वर्ष में करता है। इसका उपग्रह है टाइटन और इसके लगभग बयासी उपग्रह हैं। तो सर्वाधिक उपग्रह किसके हैं? शनि के हैं। शनि ही ऐसा ग्रह है, अंतिम ग्रह है जिसको आंखों से देखा जा सकता है। टाइटन की बात करें तो शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है और ये सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है। गनीमेडे सबसे बड़ा था, इससे छोटा कौन सा हुआ? टाइटन का है या शनि का है। <clears throat> इसमें एक है फोबे उपग्रह। फोबे उपग्रह क्या है? तो शनि के अन्य उपग्रहों की अपेक्षा विपरीत दिशा में ये परिभ्रमण करता है फोबे उपग्रह। तो अभी तक आपने ग्रह तो देखा था कि विपरीत दिशा में भ्रमण करते हैं, लेकिन ये भी क्या है कि ये भी विपरीत दिशा में भ्रमण करता है। तो इसलिए आपको याद रखना होगा कि इसमें एक होता है जो ग्रह, अगर ग्रह पूछा गया हो तो आपका जो शुक्र आएगा, शुक्र है वो भी आपके विपरीत दिशा में घूमता है और इसके बाद अरुण यूरेनस वो भी विपरीत दिशा में घूमता है। लेकिन उपग्रह की बात करें तो जो फोबे है उपग्रह शनि का, वो भी अन्य उपग्रहों की अपेक्षा विपरीत दिशा में परिभ्रमण करता है। तो आपको विपरीत दिशा वाले तीन चीज़ें याद रखनी होंगी, दो ग्रह एक उपग्रह। अब है अगला यूरेनस, अरुण। अरुण के बारे में देखते हैं तो यह आकार में तीसरा बड़ा, सूर्य से दूरी के क्रम में सातवें स्थान पर है। अब इसकी खोज किसने की थी? तो सर विलियम हर्शल ने सत्रह सौ इक्यासी में की थी। इसको परिक्रमा करने में लगभग चौरासी वर्ष लगते हैं और इसके लगभग सत्ताईस ज्ञात उपग्रह हैं। इसकी खासियत क्या है कि नीले हरे रंग का दिखाई देता है क्योंकि यहाँ मीथेन गैस की अधिकता है। इसको लेकर क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं? पूछा जाता है कि लेटा हुआ ग्रह किसे कहते हैं? तो ये अरुण है यानी कि यूरेनस है। क्यों? क्योंकि इसका अक्षीय झुकाव जो है वो बहुत ज़्यादा है। तो इसका अक्षीय झुकाव जो है वो बहुत ज़्यादा है, इसीलिए इसको लेटा हुआ ग्रह कहते हैं। और इसका भी जो भ्रमण है वो भी दक्षिणावर्त है यानी कि क्लॉकवाइज है। इस तरीके से ये परिक्रमा करता है। तो यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात क्या है कि सूर्योदय यहाँ पर पश्चिम में होता है और सूर्यास्त पूरब में होता है। जिसका भी परिक्रमा उल्टी होगी तो उसका सूर्योदय और जो सूर्यास्त होगा वो क्या होगा? तो उसका भी जो हाँ इसमें क्या है, उसका जो सूर्योदय होगा वो पश्चिम में होगा, सूर्यास्त जो है वो पूरब में होगा, क्योंकि अपने अक्ष पर ये पूरब से पश्चिम दिशा में घूमता है। ठीक है, तो यहाँ ध्यान देने वाली बात है कि अपने अक्ष पर ये पूरब से पश्चिम दक्षिणावर्त दिशा में घूमता है, इसीलिए यहाँ सूर्योदय पश्चिम में और सूर्यास्त पूरब में होता है। और एक खास बात यह है कि अरुण ग्रह में शनि की तरह चारों ओर वलय पाए जाते हैं। तो हमने देख लिया यहाँ शनि को। आइए देखते हैं इसके बाद वरुण, जो कि लास्ट है। तो आकार में ये चौथा है, सूर्य से दूरी के क्रम में आठवें स्थान पर है। परिक्रमा में लगभग एक सौ पैंसठ वर्ष होते हैं और इसके लिए सबसे खास बात क्या है कि हरे नीले रंग का प्रतीत होता है और चूँकि सबसे दूर का है इसलिए सर्वाधिक ठंडा ग्रह है। तो इसका एक प्रमुख उपग्रह है ट्राइटन। अब देखिए टाइटन याद रखिएगा शनि का है, ये है ट्राइटन। तो ट्राइटन से याद रखिएगा किसका है ये, तो ये आपका नेपच्यून का है। इसके प्रमुख उपग्रह जो हैं ट्राइटन, यहाँ पर गीजर के प्रमाण मिले हैं। तो ये रहे आपके आठों ग्रह। इसके बाद जो बचते हैं उनको कहा जाता है बौने ग्रह। इसी में रखा गया है आपके प्लूटो को, सेरेस को, एरिस को, होमिया, मेकमेक, इन सबको जो है बौना ग्रह की संज्ञा दी गई है, जो परिभाषा में नहीं आते हैं, जो ग्रह की परिभाषा से भिन्नता रखते हैं उनको बौना ग्रह की संज्ञा दी जाती है। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं इस चैप्टर में, तो इसको हम लोग अपने अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे, क्योंकि इससे लेक्चर लंबा हो जाता है तो पढ़ने में मन भी नहीं लगता और बहुत सारी चीज़ें हम स्किप कर जाते हैं। तो हम लोग इसको अपने अगले वीडियो में देखेंगे, उसके बाद बाद में एक प्रैक्टिस सेट भी हल करेंगे। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।